जी हां, पंजाब में ऑपरेशन रेड रोज के तहत एक बड़ी कामयाबी आबकारी विभाग को हाथ लगी है। आपको बता दें कि आबकारी विभाग और आबकारी विभाग के द्वारा ऑपरेशन जो चलाया जा रहा है, इस मुहिम में एक बड़ी कामयाबी हाथ लगी। आबकारी पुलिस ने राजपुरा में फैक्ट्री, अवैध फैक्ट्री शराब की इसका भंडाफोड़ किया। अब आपको यह भी बताते चले कि पटियाला के राजपुरा में एक्साइज पुलिस के द्वारा सांझी रेड करने पर एक अवैध शराब की फैक्ट्री का भंडाफोड़ हुआ है, जिसके अंदर करीब 50 पेटियां अवैध शराब और शराब बनाने की सामग्री भी बरामद हुई है। इसके अलावा एक टैंकर यहां पर अनलोड भी पकड़ा गया। ये तस्वीरें देखिए आप, यहां पर चलता था शराब बनाने का ये गोरख धंधा। अवैध शराब की फैक्ट्री का भंडाफोड़ किया है। ऑपरेशन रेड रोज के तहत ये कार्रवाई की गई है। आबकारी विभाग और पुलिस को ये बड़ी सफलता हाथ लगी। राजपुरा में शराब की अवैध फैक्ट्री का भंडाफोड़ हुआ है। बड़ी तादाद में यहां पर वो सामग्री जब्त की गई, जिससे अवैध शराब बनाने का ये गोरख धंधा फल फूल रहा था। मुखबिर मुखबिर की सूचना पर यह पुलिस ने कार्रवाई की है। आपको बता दें कि लगातार ऑपरेशन रेड रोज के तहत पुलिस सक्रिय होती नजर आई, आबकारी विभाग सक्रिय होता नजर आया और जैसे ही मुखबिर से यह सूचना मिली उसके आधार पर यह कार्रवाई की गई है।
ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਅ, ਇੱਕ ਸਾਡੇ excise department plus excise police ਨੇ ਰਲ ਕੇ ਇੱਕ ਇੱਕ ਇਹ ਫੈਕਟਰੀ ਨਜਾਇਜ਼ ਫੈਕਟਰੀ ਫੜੀ ਗਈ ਹੈ। ਇਹ ਫੈਕਟਰੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਇੱਕ ਟੈਂਕਰ ਬੇਸਿਕਲੀ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਟੈਂਕਰ ਨੂੰ ਫੋਲੋ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਇਹ ਟੈਂਕਰ ਨੂੰ ਸਾਨੂੰ ਸ਼ੱਕੀ ਜਾਪਦਾ ਸੀਗਾ। ਇਹ ਟੈਂਕਰ ਇੱਥੇ ਵੜਿਆ ਔਰ ਅਨਲੋਡ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਅਸੀਂ ਇਹਨੇ ਜਦੋਂ ਟੈਂਕਰ ਫੜਿਆ ਇਹ ਸਾਰੀ ਫੈਕਟਰੀ ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਈ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਬੋਤਲ ਭਰਨ ਵਾਲਾ ਯੂਨਿਟ ਵੀ ਫੜਿਆ ਗਿਆ। ਖਾਲੀ ਪੇ- ਪੇਟੀਆਂ ਭਰੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਸਾਨੂੰ ਤਕਰੀਬਨ ਚਾ- 40 ਤੋਂ 50 ਪੇਟੀਆਂ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਮਿਲੀਆਂ ਨੇ, ਲੇਬਲਸ ਮਿਲੇ ਨੇ, ਦੋ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਬ੍ਰਾਂਡਸ ਮਿਲੇ ਨੇ, ਦ- ਇੱਕ ਤਾਂ ਪੰਜਾਬ ਸ- ਸੀਦਾ ਸੰਤਰਾ ਹੈਗਾ, ਇੱਕ ਹੋਰ ਬ੍ਰਾਂਡ ਹੈ। ਮਤਲਬ ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਸਾਨੂੰ ਇੱਥੇ ਜੋ ਕਿ ਇੱਕ ਇਲੀਗਲ ਫੈਕਟਰੀ ਸੀਗੀ ਉਹਦੇ।
और इस ऑपरेशन की कवायद को समझने की कोशिश करेंगे विनीत कपूर, हमारे सहयोगी चंडीगढ़ से सीधा हमारे साथ जुड़े चु-, जुड़ चुके हैं। विनीत, ऑपरेशन रेड रोज चल रहा है और इसी के तहत एक बड़ी सफलता हाथ लगी है। अवैध शराब की फैक्ट्री का भांडाफोड़, बड़ी तादाद में ये लोग अवैध शराब का यहां पर निर्माण कर रहे थे। लंबे अरसे से ये फैक्ट्री संचालित की, की जा रही थी, लेकिन अब तक आबकारी और पुलिस की नजर से बची हुई थी, लेकिन अब बड़ी सफलता हाथ लगी।
बिल्कुल देखिए सुनील, सीधे तौर पर अगर हम जहरीली या नकली शराब की बात करें या अवैध शराब की बात करें तो पंजाब के कई इलाकों में इस तरह की शराब बनाने का काम जो है वो ज़ोरों पर किया जाता था। और जिस तरह से अमृतसर और तरन तारण की बात करें, वहाँ पर जब जहरीली शराब पीने की वजह से सौ से ज़्यादा लोगों की मौत हो गई थी, उसके तुरंत बाद ही पंजाब सरकार भी सख्त होती नजर आई थी।
पंजाब पुलिस भी सख्त होती नजर आई थी और आबकारी विभाग को भी दिशा निर्देश जो हैं वो सख्ती से दे दिए गए थे कि इस तरह की फैक्ट्रियों पर नकेल कसी जाए और जो ये श-, नकली शराब माफिया, अ, शहर के अंदर या फिर पूरे प्रदेश के अंदर पनपता हुआ नजर आ रहा है, इन पर नकेल कसी जाए, इनको गिरफ्तार किया जाए। जिसके बाद एक्साइज डिपार्टमेंट की बात करें तो उसकी तरफ से एक ऑपरेशन रेड रोज चलाया गया। रेड रोज ऑपरेशन के तहत कई जगहों पर रेड की गई है, कई ऐसी फैक्ट्रियां जो है, अ, उनको जब्त किया गया है, उनके पास से हजारों लीटर जो नकली शराब है वो भी बरामद हुई है। और कल की इस रेड की बात करें जो कि राजपुरा के अंदर की गई है, इस रेड के अंदर भी एक अवैध जगह के ऊपर अवैध शराब बनाने का काम जो है पिछले एक महीने से लगातार जारी था। सीधे तौर पर जहां पर आबकारी विभाग की बात करें कि इस मामले में जो व्यक्ति पकड़ा गया है, दो व्यक्ति फिलहाल पकड़े गए हैं। हालांकि एक, अ, कैंटर का ड्राइवर जो है वो मौके से फरार हो गया, लेकिन दो लोगों को यहाँ पर पकड़ा गया है, जिनमें से एक व्यक्ति पहले भी जो शंभू, अ, इलाका है पंजाब का, वहां पर नकली शराब की फैक्ट्री में पकड़ा गया था। वहां पर भी वो व्यक्ति जो है नकली शराब बनाने का काम कर रहा था, यानी हैबिचुअल क्रिमिनल है और उसी के तहत अब उसके खिलाफ कार्रवाई की जा रही है। लेकिन यहां पर एक बड़ी चीज जरूर देखने को मिली कि 20,000 लीटर ईएनए यहां पर एक्साइज डिपार्टमेंट को बरामद हुआ है। 20,000 लीटर ईएनए का एक टैंकर जो था वो इस फैक्ट्री के अंदर खड़ा हुआ था जहां पर अवैध शराब बनाई जा रही थी। ईएनए के माध्यम से ही शराब जो है वो बनाई जाती है और तकरीबन 43 पेटियां यहां पर बनी हुई शराब जो है वो एक्साइज डिपार्टमेंट को बरामद हुई है। इसके अलावा लेबलिंग की बात करें, बॉटलिंग की बात करें, वो भी इसी फैक्ट्री में होती हुई नजर आती थी। और, अ, इसके बा-, इसके अलावा भी अगर हम बात करें तो बनी हुई शराब का एक बड़ा टैंकर जो वहां पर, अ, रखा हुआ था, तकरीबन उस टैंकी के अंदर भी 1000 से ज्यादा लीटर ब्रंट जो शराब थी वो वहां पर रखी हुई थी। इस सारी चीजों को कब्जे में ले लिया गया है। कार्रवाई जो है वो देर रात तक जारी रही है और यहाँ पर, अ, एक्साइज डिपार्टमेंट के अधिकारी सीधे तौर पर कह रहे हैं कि रेड रोज के चलते कई जगहों पर वो पहले भी रेड कर चुके हैं, कई मामले दर्ज कर चुके हैं और लोगों से भी वो अपील कर रहे हैं। उन्होंने एक, अ, जो कह सकते हैं हेल्पलाइन नंबर भी जारी किया है जिसमें वो लोगों से भी अपील कर रहे हैं कि कहीं पर भी अगर लोगों को पता लगता है कि अवैध शराब की बिक्री हो रही है या कहीं पर भी अवैध शराब बिक रही है तो तुरंत आबकारी विभाग को इसकी सूचना दें। सूचना देने वाले का नाम तक गुप्त रखा जाएगा ताकि इस तरह के दोषियों पर नकेल कसी जा सके, उनको पकड़ा जा सके और लोगों की जिंदगी को बचाया जा सके। कल की रेड भी काफी अहम रेड मानी जा रही है क्योंकि इसमें एक चीज जरूर सुनील देखने को मिली कि इसमें ईएनए जो है वो फैक्ट्री से ही निकलता है और फैक्ट्री, अ, प्रॉपर जो आगे शराब मेकिंग कंपनी होती है या फिर फैक्ट्री होती है, उसी के लिए ईएनए जो है वो जारी करती है। प्रॉपर कागजी कार्रवाई होती है, रूट तक निर्धारित किया जाता है कि आखिर ईएनए कहाँ से कहाँ पर जाएगा। और इस पूरे मामले में एक चीज़ देखने को मिली कि पटियाला से ईएनए टैंकर के माध्यम से निकला, जिसकी डिलीवरी जो है वो भंखरपुर होनी थी। भंखरपुर जो कि डेराबसी इलाके में पड़ता है, लेकिन उसकी डिलीवरी जो है वो राजपुरा में कर दी जाती है। तो ऐसे में पटियाला फैक्ट्री की जो भूमिका है वो भी सवालों के घेरे में है। भंखरपुर जो फैक्ट्री है, जो मिल है, उसकी भूमिका भी सवालों के घेरे में है कि आखिर जब दो फैक्ट्रियों के बीच में डीलिंग हो रही थी, दो कंपनियों के बीच में डील हो रही थी, तो फिर ये डिलीवरी जो है राजपुरा में कैसे की गई। हालांकि ये फिलहाल जांच का विषय है और इस पर भी कार्रवाई जो है वो आने वाले दिनों में होती हुई नजर आएगी। लेकिन इतना जरूर है कि इस शराब माफिया पर नकेल कसने को लेकर अब कैप्टन सरकार जो है वो पहले से और ज्यादा सख्त नजर आ रही है, पहले से और ज्यादा संजीदा नजर आ रही है। जी
विनीत, माफिया का जिक्र किया आपने, उसका खुलासा हो पाया है कि आखिर कौन संचालित कर रहा था इस फैक्ट्री को? और जो आपने ईएनए का जिक्र किया, ऐसा तो नहीं कि ये इन षड्यंत्रकारियों की भूमिका रही हो, जहां से ईएनए निकलता है और जहां उसको डिलीवर होना था, उन दोनों के बीच में ये तीसरा जब एंट्री करता है तो यहाँ से ईएनए भी कोई नकली उसमें टैंकर में भरकर उस दूसरी फैक्ट्री में जा रहा हो, यानी सीधे तौर पर जहर परोसने का काम फैक्ट्रियों के द्वारा हो रहा हो और जो माफिया हैं वो अपना यहाँ जहर तो तैयार कर ही रहे हैं।
देखिए, सीधे तौर पर ज़रूर इसके कई पहलू हैं, क्योंकि ईएनए की बात करें सुनील, ईएनए जिस तरह से किसी फैक्ट्री से निकलता है और किसी मेकिंग कंपनी में जाता है, यानी शराब मेकिंग कंपनी में जाता है, तो प्रॉपर उसकी कहीं ना कहीं पूरी कागजी कार्रवाई की जाती है। और इवन कि अब तो जो एक्साइज डिपार्टमेंट की बात करें तो उन्होंने उन टैंकरों के ऊपर जीपीएस तक लगाए गए हैं कि अगर किसी फैक्ट्री से ईएनए निकलता है और वो किसी शराब मेकिंग कंपनी तक जाता है तो वहां पर उसकी लोकेशन जो है उसको लगातार ट्रेस किया जाए कि आखिर ट्रक जो है किस किस रूट से जा रहा है और इसमें कहीं भी हेराफेरी तो नहीं है। तो यहाँ पर भी कुछ इसी तरह के संकेत जो हैं वो एक्साइज डिपार्टमेंट को मिले। हालांकि गुप्त सूचना जरूर मिली थी कि यहाँ पर शराब बनाने का काम पिछले एक महीने से जारी है। और जिस तरह से आपने पूछा कि कौन व्यक्ति, इसमें दो व्यक्ति पकड़े गए हैं जो आसपास के ही रहने वाले हैं और इसमें एक व्यक्ति तो हैबिचुअल क्रिमिनल है। हैबिचुअल क्रिमिनल किस वजह से? क्योंकि शंभू में भी पिछले दिनों एक्साइज डिपार्टमेंट की तरफ से एक रेड की गई थी, वहां पर भी एक नकली शराब बनाने की फैक्ट्री एक्साइज डिपार्टमेंट को मिली थी और उसमें भी कई सौ लीटर शराब जो है वो बनाई जा रही थी। उसी समय भी इस व्यक्ति के खिलाफ मामला दर्ज किया गया था और कल भी वही व्यक्ति जो है वो इस फैक्ट्री में मौजूद पाया, उसके खिलाफ मामला दर्ज कर लिया गया है, उसको गिरफ्तार कर लिया गया है और आने वाले दिनों में उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई भी होती हुई नजर आएगी। जिस तरह से एक्साइज विभाग के जो अधिकारी हैं वो संकेत देते नजर आए हैं। लेकिन बड़ा सवाल है फैक्ट्री और कंपनी के बीच हुई डील का, जो ईएनए एक जगह से दूसरी जगह सप्लाई होने वाला था, वो तीसरी जगह आखिर कैसे पहुंचा? इस सवाल का जवाब हालांकि मैंने एक्साइज डिपार्टमेंट के अधिकारियों से लेने की कोशिश की, लेकिन वो कहते नजर आए कि जांच की जाएगी, उस शराब मेकिंग कंपनी की भी से भी पूछताछ की जाएगी कि आखिर ईएनए आपने मंगवाया था तो फिर ये राजपुरा किस तरह से डिलीवर हुआ, और उस फैक्ट्री से भी पूछताछ की जाएगी कि जो ईएनए है वो आपने एक शराब मेकिंग कंपनी के लिए भंकरपुर भेजा था, लेकिन उसकी डिलीवरी राजपुरा में कैसी हुई। फिलहाल जांच का ये विषय है। जांच के बाद अगर उनकी भी इसमें इन्वॉल्वमेंट पाई गई, कंपनी की भी और फैक्ट्री की भी, तो फिर उनके खिलाफ भी कार्रवाई की जाएगी। इस तरह के संकेत भी एक्साइज डिपार्टमेंट के अधिकारी देते हुए नजर आए। लेकिन हाँ, इतना जरूर है कि पूरे प्रदेश के अंदर जिस तरह से नकली शराब और अवैध शराब बनाने का एक बड़ा माफिया पनपता नजर आ रहा था, अब उसके पैर उखाड़ने का काम जो है वो कैप्टन सरकार जरूर तेजी से पूरा करती नजर आ रही है। जी
तो ये माना जाए कि एक और जहां पर पूरा प्रदेश कृषि कानूनों को लेकर सड़क पर है और सिस्टम के साथ साथ पुलिस प्रशासन भी, सभी की निगाहें सिर्फ इसी मसले पर ज़्यादा टिकी हैं, इसलिए अवैध जो गतिविधियां हैं वो तेज़ी से फली फूली हैं, इसका फ़ायदा उठाया गया राजपुरा में।
बिल्कुल देखिए बिल्कुल देखिए सीधे तौर पर भारत बंद की बात करें तो भारत बंद का कल असर भी पंजाब के अंदर देखने को मिला और पुलिस जो है वो लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन को मेंटेन करने में लगी हुई थी। तो ऐसे में पिछले एक महीने की बात करें, लगातार यहाँ पर जो पुलिस का ध्यान है वो लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन को मेंटेन रखने में और किसान आंदोलन में ही देखने को मिल रहा था। तो इसी वजह से कहीं ना कहीं ये इलीगल एक्टिविटी जो है ये यहाँ पर बढ़ती हुई नजर आई। और राजपुरा की बात करें तो जिस जगह पर ये फैक्ट्री है सुनील, अगर हम उस फैक्ट्री की भी झलक देखें तो कोई बहुत बड़ी बिल्डिंग नहीं है, एक शेड डला हुआ है, छोटी छोटी दो तीन दीवारें हैं जिसके अंदर ये काम चल रहा था। और वहां पर बड़े बड़े जो टैंक हैं, यानी पानी के जो टैंकर हैं, उनके अंदर ईएनए डाला जा रहा था। उसकी सप्लाई फिर मशीन के माध्यम से कहीं ना कहीं शराब बनाने में होती थी। और जिस तरह की मशीनों का वहां पर इस्तेमाल किया जा रहा था, बॉटलिंग के लिए अलग मशीन थी, लेवलिंग के लिए मशीन थी, और लेवल भी ऐसे बनाए हुए थे कि कोई साबित नहीं कर सकता कि यहाँ पर अवैध शराब जो है वो बनाई जा रही है। पुलिस को फिलहाल तकरीबन इकतीस सौ के आसपास लेवल जो है वो बरामद हुए हैं, कई सौ जो ढक्कन है, जो सील है बॉटल्स की, वो वहाँ पर बरामद हुई हैं, और कई कह सकते हैं कि खाली बोतलें जो हैं वो बरामद हुई हैं, तरतालीस पेटियों के आसपास बनी हुई शराब बरामद हुई है। तो ऐसे में एक बड़ी रेड है, एक बड़ी कार्रवाई है यहाँ पर एक्साइज डिपार्टमेंट की, और एक बड़ी सफलता भी उनके हाथ लगी है। और वो सीधे तौर पर कह रहे हैं कि इस तरह की और फैक्ट्रियों की भी उनको जानकारी मिलती रहती है, समय समय पर वो रेड करते रहते हैं, क्योंकि एक्साइज डिपार्टमेंट की तरफ से शहर के अंदर, प्रदेश के अंदर ऑपरेशन रेड रोज चलाया हुआ है। इस रेड रोज का मकसद ही यही है कि इस जो जहरीली देसी शराब है इसके नेक्सस को खत्म किया जाए और प्रदेश को इसकी गिरफ्त से बाहर निकाला जा सके। जी
सबसे महत्वपूर्ण तो ये कि जो व्यक्ति पहले ही शंभू से एक फैक्ट्री संचालित करने के मामले में आरोपी था, जो जेल में रहा और उसके बाद फिर वो बाहर निकलता है और फिर इस धंधे को अंजाम देना शुरू कर देता है, ऐसे में कोई बड़ी नज़ीर नहीं पेश की जा सकती इस मामले में, क्योंकि अब यहाँ से ये लोग पकड़े गए हैं, ये माफिया कुछ वक्त के लिए ये भी जाएंगे और उसके बाद जब ये बाहर आएंगे फिर से इसी गोरख धंधे में लग जाएंगे। ऐसे में इस नेक्सस को ख़त्म करने के लिए पूरे तौर पर पंजाब में इस नशे के गिरफ्त से बाहर निकालने के लिए बाकी लोगों को भी और ऐसे माफियाओं को एक कड़ा सबक देने के लिए कुछ और व्यवस्था नहीं की जा रही क्या शासन के द्वारा?
बिल्कुल सुनील, देखिए इसके लिए कहीं ना कहीं प्रदेश के अंदर एक सख्त कानून बनाने की ज़रूरत है, सख्त सज़ाओं का प्रावधान होना चाहिए ताकि इस तरह के जो नशा तस्कर हैं उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई हो। क्योंकि अगर हम अगर हम नशे की बात करें तो जिस तरह से जो ड्रग्स है, जो कोकीन है, अगर कोई उस नशे की बिक्री करता है, उसकी सप्लाई करता है, तो फिर उसके खिलाफ एनडीपीएस एक्ट के तहत जो है वो मामला दर्ज किया जाता है। एनडीपीएस एक्ट को सीधे तौर पर देशद्रोह का केस भी माना जाता है, जिसमें कम से कम सज़ा का प्रावधान जो है वो 10 साल है। 10 साल से लेकर 14 साल और ताउम्र तक की सज़ा जो है वो एनडीपीएस के केसों में होती नजर आती है। लेकिन हाँ, उसमें भी क्वांटिटी क्वांटिटी जो है वो मायने रखती है। लेकिन अगर एक्साइज के केसों की बात करें तो यहाँ पर विभिन्न धाराओं के तहत ज़रूर मामले दर्ज होते नजर आते हैं, लेकिन कुछ ही समय के बाद आरोपी जो है वो पुलिस की गिरफ्त से बाहर आ जाते हैं, उनको बेल मिल जाती है और बेल मिलने के बाद वो दोबारा से इस तरह के धंधों में पड़े नजर आते हैं। अगर इस आरोपी की भी बात करें तो पिछले दिनों जिस तरह से इसको गिरफ्तार किया गया, उसके बाद इसकी बेल हो गई और बेल होते ही ये बाहर आके फिर अपने जो माफिया है उसको फैलाने में जुट गया और तकरीबन एक महीने से यहाँ पर ये शराब बनाने का काम कर रहा था। तो ज़रूर अब यहाँ पर एक्साइज डिपार्टमेंट के जो अधिकारी हैं वो कहते नज़र आ रहे हैं कि इस पर विशेष नज़र है और इसके खिलाफ हैबिचुअल क्रिमिनल के तहत जो कार्रवाई की जा सकती है, जो धाराएं सम्मिलित की जा सकती है, वो धाराएं सम्मिलित की जाएंगी कि पहले भी इसको शराब बनाते हुए पकड़ा गया और अब फिर से ये नकली शराब बनाने का काम कर रहा था। तो ऐसे में हैबिचुअल क्रिमिनल का दर्जा यहाँ पर इसको मिल चुका है और इस पर विशेष अब नज़र भी रहेगी, चाहे विभाग की बात करें चाहे पुलिस विभाग की बात करें, ताकि ये आगे से इस तरह की किसी भी गतिविधि को अंजाम ना दे सके। हालांकि आज तो गिरफ्तार हो चुका है, जेल की सलाखों के पीछे इसको भेज दिया गया है और प्रॉपर कार्रवाई भी यहाँ पर सख्ती से की जा रही है। लेकिन इस तरह के माफिया राज को खत्म करने के लिए कैप्टन सरकार को संजीदा होने की जरूरत है और ज्यादा सख्त कदम उठाकर सख्त कानून बनाने की जरूरत है, ताकि प्रदेश में जो ड्रग्स माफिया है, जो शराब माफिया है, उन पर पूरी तरह से नकेल कसती नजर आए और उनकी कमर जो है वो पूरी तरह से टूटती हुई नजर आए। जी
भूमिका किस किस की इसमें महत्वपूर्ण हो जाती है विनीत, ये भी थोड़ा समझाएं। और एक महीने से ये जहर परोसने का काम ये लोग कर रहे थे यहाँ से तैयार करके अवैध शराब, जहरीली शराब। यहाँ पुलिस की भूमिका, आबकारी विभाग की भूमिका, एक महीने का तो जिक्र किया गया है कि पिछले एक महीने से ये संचालित हो रही है, ये लंबे अरसे से कारोबार चल रहा होगा। और जैसा आपने बताया कि बहुत बड़ा कोई एम्पायर खड़ा नहीं कर रखा उन लोगों ने, टीन शेड डाल रखा है, लेकिन बड़े स्तर पर यहाँ से गोरख धंधे को अंजाम दे रहे हैं ये लोग, और बाकायदा प्रोफेशनल तरीके से वहां पर कोई ये पहचान नहीं सकता। आप बता रहे हैं कि ये लोग नकली शराब बनाने का काम करते हैं।
बिल्कुल, देखिए सीधे तौर पर एक गोदाम टाइप फैक्ट्री जो है वो बनाई गई थी, गोदाम था वहाँ पर, और उसी गोदाम में इस शराब को बनाने का सिलसिला जो है वो शुरू किया गया था। जो टैंकर आता था उस टैंकर को, जो पानी वाली टैंकी होती है उस टैंकी में ईएनए निकाल लिया जाता था उस टैंकर के माध्यम से, और उसके बाद उस ईएनए से शराब बनाने का सिलसिला जो है वो शुरू हो जाता था। शराब बनने के बाद जो वहाँ पर खाली बोतल्स पड़ी थी उसमें उस शराब को भर लिया जाता था। उसके बाद उसकी बोटलिंग के बाद उसकी जो कह सकते हैं सील लगाने का काम किया जाता था और फिर उसके ऊपर लेबलिंग की जाती थी, और लेबल भी ऐसे बनाए हुए थे कि कोई साबित ही नहीं कर सकता कि ये नकली या जहरीली शराब है। हालांकि एक महीने का यहाँ पर जिक्र किया गया और कहा गया कि अभी यहाँ पर इस फैक्ट्री का जो काम है ये शुरू हुआ था, इस फैक्ट्री में अवैध शराब बनाने का काम जो है वो शुरू हुआ था और इनपुट मिली थी एक्साइज डिपार्टमेंट को। इनपुट मिलने के तुरंत बाद एक्साइज डिपार्टमेंट की जो टीम है, चाहे उसमें चंडीगढ़ के अधिकारियों की बात करें या अन्य अधिकारियों की बात करें, वो तुरंत पटियाला आदम के राजपुरा उन्होंने रेड की और रेड करने के बाद उन्होंने इस पूरे नेक्सस का भांडाफोड़ किया। लेकिन हाँ, यहाँ पर पुलिस की कार्यप्रणाली जो है वो सवालों के घेरे में है कि यहाँ पर जो ये शराब बनाई जा रही थी आखिर इसकी सेल कहाँ होती थी, और इतना बड़ा यहाँ पर कारोबार चल रहा था, इतना बड़ा नेक्सस यहाँ पर चल रहा था, तो पुलिस को क्यों भनक नहीं पड़ी? एक्साइज डिपार्टमेंट की ये अकेली रेड थी, उनकी तरफ से ही यहाँ पर कार्रवाई की गई। हालांकि बाद में पुलिस की ज़रूर यहाँ पर शमूलियत दर्ज की गई, लेकिन हाँ, पुलिस को भी कहीं ना कहीं इस तरह की एक्टिविटी पर नज़र बनाए रखने की ज़रूरत है ताकि ये लोग जो हैं अपने नापाक जो मंसूबे हैं उनको अंजाम ना दे सके। क्योंकि सुनील, जिस जगह ये फैक्ट्री थी वो हाईवे है और चलता हाईवे, राजपुरा पटियाला हाईवे, जिसके ऊपर कहीं ना कहीं ये पूरी का पूरा काम जो है वो किया जा रहा था और फ्लाईओवर वहां से महज कुछ ही दूरी पर है। तो ऐसे में ये नहीं हो सकता कि यहाँ पर किसी भी पुलिस के अधिकारी को इसकी नॉलेज ना हो या पुलिसकर्मियों की इसकी नॉलेज ना हो या फिर उनकी ये अनदेखी का कहीं ना कहीं फायदा उठाने का काम किया इस जो ये शराब माफिया है इसने, और पिछले एक महीने से अपने इस गोरख धंधे को अंजाम देता रहा, लेकिन अब फिलहाल पुलिस के हत्थे चढ़ चुका है। और अभी ये भी इस पूरे मामले में जांच का विषय है कि आखिर इसके द्वारा बनाई गई शराब जो है वो बेची कहाँ जाती थी, क्या लाइसेंसी ठेकों पर ये शराब बेची जाती थी या फिर इसकी किसी और तरह से डिलीवरी की जाती थी। ये भी एक बड़ा सवाल है क्योंकि उनके खिलाफ भी कार्रवाई होगी जो इस शराब को बेचते थे। अगर कोई लाइसेंसी ठेकेदार इस शराब को बेचता हुआ पकड़ा गया तो फिर उसका लाइसेंस भी रद्द होगा और उसके खिलाफ बनती धाराओं के तहत मामला भी दर्ज किया जाएगा। तो फिलहाल ये भी जांच का विषय है कि आखिर ये शराब बेची कैसे जाती थी, कहां बेची जाती थी और अब तक कहां-कहां ये शराब सप्लाई की जा चुकी है। उसके बाद आगे इस मामले में और कई बड़े खुलासे हो सकते हैं। एक्साइज डिपार्टमेंट कह रहा है कि इस मामले
पुलिस की अनदेखी की वजह से ये सब कुछ हुआ, क्योंकि पुलिस की कार्यप्रणाली कई मर्तबा सवालों के घेरे में आती है। एक दिन हो जाए, दो दिन हो जाए, हफ्ते दस दिन बीत जाए, बात समझ में आती है। महीने भर से एक फैक्ट्री संचालित की जाती है और उसकी लगातार वहां से अवैध शराब बनाकर डिलीवरी भी जहां जहां की जा रही है। हालांकि जांच का विषय है कि लाइसेंसी ठेकों पर जा रही थी या किस माध्यम से ये लोग लोगों तक पहुंचा रहे थे, क्योंकि जहां से जो पैकिंग करके और इस पूरी कवायद को अंजाम दे रहे हैं उससे साफ जाहिर है कि ये तो ठेकों पर ही जा रही होगी शराब यहां से बन के। जब जिस तरीके की स्थिति बनी है वहां और उस स्थिति को भांपते हुए कोई ये नहीं कह सकता कि यहां पर अवैध शराब का गोरख धंधा हो रहा है। लगता है जैसे ये भी एक सरकार के द्वारा ईजाद की गई, लाइसेंस ली गई एक ऐसी फैक्ट्री है जहां से शराब बनती है।
तस्वीर देखने को मिली है जिस तरह से वहां पर बड़े लेवल पर काम किया जा रहा था और एक ही दिन में तकरीबन 43 पेटियां बनाई गई। सीधे तौर पर एक्साइज डिपार्टमेंट के अधिकारी खुद कहते नजर आ।
एक्साइज डिपार्टमेंट के अधिकारी खुद कहते नजर आ रहे हैं कि शायद एक ही दिन में 43 पेटियां जो हैं वो तैयार की गई और अभी पेटियां बनाने का सिलसिला जारी था, लेकिन वहां पर रेड हो जाती है। तो ऐसे में जरूर एक बड़ा यहां पर नेक्सस था जो पिछले काफी समय से फलता फूलता नजर आ रहा था, लेकिन इसमें अधिकारियों की क्या भूमिका है, पुलिसकर्मियों की क्या भूमिका है, ये जांच का विषय है। जांच के बाद ही इस पर कुछ कहना कहीं ना कहीं ठीक हो पाएगा कि आखिर इसमें किस चीज़ की नेग्लिजेंसी पाई गई, कौन इसके लिए जिम्मेदार है और आखिर एक महीने से बिना रोक टोक के ये कारोबार यहाँ पर किस तरह से चलता रहा, क्यों इसकी पूछताछ नहीं की गई, क्योंकि कोई बहुत बड़ी फैक्ट्री नहीं है और ऐसा भी कोई बड़ा एरिया नहीं है कि वहाँ पर इंडस्ट्री बहुत ज़्यादा हो और पता ही ना लगे। बिल्कुल सुनसान एरिया, हाईवे के ऊपर बना हुआ एक गोदाम जिसके अंदर ये पूरा का पूरा काम किया जा रहा था। तो ऐसे में वहाँ पर अगर ट्रक आते थे, वहाँ पर अगर टैंकर आते थे और इतनी बड़ी संख्या में ईएनए वहाँ पर आ रहा था, तो इसकी भनक क्यों पुलिस को नहीं लगी, जबकि पिछले काफ़ी दिनों से पुलिस जो है वो काफ़ी सतर्क है, जगह जगह पर नाकेबंदी भी की जाती है। तो ऐसे में इस फैक्ट्री की भनक क्यों नहीं लगी, या फिर कहीं पुलिसकर्मियों की तो बीच में भूमिका संदिग्ध नहीं है। इन सभी सवालों के जवाब जो हैं वो जांच के बाद हमें मिलते हुए नजर आएंगे, क्योंकि एक्साइज डिपार्टमेंट अब इस मामले की गंभीरता से जांच करता नजर आ रहा है और हर पहलू को खंगालने की कोशिश कर रहा है कि हर एक जो इस मामले में कहीं ना कहीं इन्वॉल्व हैं व्यक्ति, उनको पकड़ा जाए, उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए और इस पूरे के पूरे नेक्सस को यहीं पर खत्म कर दिया जाए। जी
जांच होती रहे, जांच की प्रक्रिया चले, इसमें कौन-कौन संलिप्त हैं वो सब जांच के बाद स्पष्ट हो, लेकिन फौरी तौर पर वहां के हल्का इंचार्ज, वहां के थाना अध्यक्ष और इन लोगों पर कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए। इन लोगों को तत्काल प्रभाव से वहां से हटाना चाहिए ताकि एक संदेश भी जाए। ऑपरेशन रेड रोज चल रहा है और इस ऑपरेशन के मुताबिक अगर बाकी जगह पर भी यही स्थिति रही, यही आलम रहा, तो एक मैसेज तो मिले प्रदेश को कि एक फैक्ट्री पकड़ी गई, महीने भर से संचालित थी, गाज गिरी पुलिसकर्मियों पर।
बिल्कुल, देखिए सुनील, सीधे तौर पर अगर बात करें फिलहाल देर रात तक ये रेड जारी रही है और इस रेड की जानकारी जब प्रदेश के मुख्यमंत्री को मिलेगी, डीजीपी को मिलेगी और उसके बाद इसमें जो पहलू निकलकर सामने आएंगे उसके आधार पर पुलिसकर्मियों के खिलाफ भी कार्रवाई हो सकती है, क्योंकि लापरवाही तो उनकी भी रही है कि एक महीने से यहाँ पर ये गोरख धंधा जो है वो चलता नजर आ रहा था, एक महीने से ये नेक्सस जो है यहाँ पर फलता फूलता नजर आ रहा था, तो उनके खिलाफ भी ये कार्रवाई जो है वो हो सकती है। लेकिन उनकी भूमिका को यहाँ पर जरूर समझने की जरूरत रहेगी कि आखिर उनकी भूमिका क्या रही, क्यों इस फैक्ट्री पर कोई कार्रवाई पहले नहीं की गई, क्यों चंडीगढ़ से एक्साइज डिपार्टमेंट की टीम को जाकर ही कार्रवाई करनी पड़ी और क्या कोई बड़ी मछली तो इसमें इन्वॉल्व नहीं है, क्या पॉलिटिकल संरक्षण तो इस व्यक्ति को नहीं मिला हुआ था, क्योंकि ऐसा नहीं हो सकता कि एक व्यक्ति को पहले गिरफ्तार किया गया हो और उसके बाद वो दोबारा आके एक बड़ी फैक्ट्री तैयार कर ले और उसके बाद वहां पर दोबारा इसी तरह का धंधा शुरू कर ले। तो हर एक पहलू की यहां पर जांच करनी होगी, क्योंकि पंजाब में अक्सर आरोप लगते रहे हैं कि ड्रग्स माफिया जो है वो पॉलिटिकल संरक्षण की वजह से।
बिल्कुल, पॉलिटिकल संरक्षण हो, पुलिस का संरक्षण हो या जिन जिन लोगों का संरक्षण हो विनीत, वो सीधे तौर पर इस मामले में ये कार्रवाई होनी चाहिए। इस खबर की तासीर इसीलिए बढ़ जाती है क्योंकि चंडीगढ़ से एक्साइज विभाग जब वहां छापेमार कार्रवाई करने जाता है और पुलिस को भनक तक नहीं होती कि एक महीने से यहां पर जहर बनाने का काम किया जा रहा है। इसलिए इन लोगों पर सबसे पहले कार्रवाई हो, जांच में जो भी होगा उसके बाद इन लोगों को बहाल भी हो अगर ये लोगों की भूमिका ठीक है, नहीं तो इस मामले में सबसे पहले ये गाज गिरनी चाहिए इन पुलिसकर्मियों पर। बहुत शुक्रिया विनीत आपका तमाम महत्वपूर्ण जानकारी।
देश दुनिया की खबरों के लिए ANB News को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।